एल्लरगू नमस्कारा आप सभी को नमस्कार इस बार हम आए है करनाटका में आपने कूर्ग ट्रिप के पहले दो वीडियो नहीं देखिए अभी जाके देखिए उसमें आपको कूर्ग और उटी का बजिट प्लान में लेगा तो इस वीडियो में हम देखने वाले है कूर्ग की सारी फेमस प्लेसिस जैसे की अभी फॉल्स राजा सीट पार्क और वहाँ से दिखने वाला ब्यूटिफुल टॉप व्यूँ साथ ही हम देखने वाले हैं दुबारे एलिफिंट कैम और पास में बहने वाली कावेरी रिवर और वीरी इंट्रेस्टिंग हम रास्ते में कुछ कॉफी स्टेट्स भी देखने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की जर्नी कूर्क ट्रिप का दुसरा दिन है और पहले दो वीडियो में हमने देखा है कूर्क का प्लानिंग बजट क्या होने वाला है और एक मंदल पट्टी पॉइंट भी हमने देखा है जो की बहुती सुन्दर टॉप यो था तो आज हम आए है अबे फॉल्स पे ये आज के दिन का हमारा दुसरा पॉइंट है ये वाटर फॉल करना टका के कोडगू में है जो की मड़ी केरी से 8 किलो मेटर की डिस्टन्स पे है मैसूर से ये 122, मैंगलोर से 144 और बांगलोर से 268 किलो मेटर के डिस्टन्स पे है अबे फॉल्स पे पहुचने के बाद 15 रुपीज पर परसन वहाँ पे आपको टिकिक पे करना पड़ेगा साथ ही वेहिकल पार्किंग चार्जिस है 10 to 50 रुपीज depends on your vehicle आप अगर हमारी तरह सेम प्लान फॉलो करते हो तो मांदल पट्टी पॉइंट से यहां तक कैसे पहुचना है इसका लिंक भी हम डिस्क्रिप्शन में शेयर करेंगे आपको एक बात का ध्यान रखना होगा अबे फॉल्स पे टाइमिंग्स है जैसे कि मॉर्निंग 9 एम टू इबनिंग 5 पीम तक यह ओपन रहता है इसके बीच आप यहां पे आके विजिट कर सकते हो अभी हम अबे फॉल्स आये है तो अबे फॉल्स के बारे में थोड़ा हिस्ट्री भी जान लेते है अबे फॉल्स को तीन नाम से जाना जाता है अभी फॉल्स, अबे फॉल्स और अबे फॉल्स इन तीनों के स्पेलिंग यह लोग अलग अलग लिखते है और इसके पहले इसको और एक नाम से जाना जाता था जो की ब्रिटिशर की वाइफ का नाम था जेसी और अभी आप जो आजू-बाजू में देख रहे है वो वो एक private property है जिसमें की coffee plantation है और काफी सारा spices का भी plantation है जो की हुआ करता था एक जंगल ये place Mr. Neera Vanda ने discover की और फिर उसके बाद उन्होंने government से खरी दी भी और फिर उन्होंने जंगल को convert किया coffee or spices के plantation में जो की आप अभी देख रहे हो आप अगर right side में देख सकते हो तो एक hanging bridge है जहाँ से waterfall का view बहुत सुन्दर आता है इस waterfall का flow monsoon में और भी जादा होता है तो ये बहुत huge दिखता है आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत लोग है ये point को visit करने आए है तो करनाटका में आने के बाद आपने यहाँ पे एक बार जरूर विज़िट करना चाहिए यह यहाँ का एक famous tourist place है तो यह थी सारी information abe falls के बारे में abe falls की height 70 feet है और जो पानी नीचे गिर रहा है वो सीधा कावेरी रदी को जाके मिलता है आगे हम वीडियो में कावेरी नदी भी देखने वाले है यहाँ पे थोड़ी देर रुकने के बाद हम जाने वाले है राजा सीट गार्डन में जो की यहाँ से 7 km की डिस्टेंस पे है इसके अलावा मैं आपको बता दू की आप यहाँ से कौन-कौन सी places विज़िट कर सकते हो जो नियर बाए है जिसे की golden temple 38 km की डिस्टेंस पे है 40 km की डिस्टेंस पे है जो हम वीडियो में आगे देखने वाले हैं वैसे तो इतनी places विज़िट करने में आपका दिन चला जाएगा बट आपके पास time है तो आप यहाँ से 50 km की डिस्टेंस पे तलाग आवेरी है वहाँ पे जाके आपका time spent कर सकते हो अभी तक जो हमने information शे कर ले ऐसी ही नए नए places की information के लिए travel related information के लिए आप हमें हमारे Facebook और Instagram पे भी follow कर सकते हो अभी यह जो symbol देख रहे हैं हम घर पे लगा हुआ यह सारे घरों पे यहाँ पे लगा होता है इसे कूर का symbol कहते हैं यहां के लोग कूर्गीज लैंग्वेज बोलते हैं जिसे लागू है यहाँ पे उनके पास बहुत सारा agriculture land है और यह लोग बहुत सारे weapons भी क्यारी करते हैं और उसी से वो symbol बना है और यही एक community थी इंडिया में जिने firearms क्यारी करने का permission था without a license तो गाई हम वाटरफॉल से निगल के यहाँ पे आ रहे हैं एक दो किलोमेटर से डिस्टीस हम आगे प्रॉस करके आए हैं और अपने पूर गाये हैं और यहां से अगर कॉफी नहीं लेती है तो क्या माल तो यहाँ पे एक लोकल शॉप है यहां से अभी हम कॉफी लेने वा यहां लोकल के आतरी लेता ने ब्तैश्य को दाता बुटिय। ब्लाइशिन का गार्दह के देखए हैं एक घुट एफग। रोबस्ता और प्लांटेशन और ब्लेंड करके लिए यह बीन्स है आप ब्लेंड करके आप खुद दोगे आप क्रश करके पाउडर तो अभी हम लेने वाले 60 प्लांटेशन और 40 प्लांटेशन रोबस्ता और प्लांटेशन रोबस्ता और हाउर रोबस्ता में आंडर ग्राम प्सक्राइण और की सब्की पाइन पाउड़ा है परफेक्ट या बीन से हम उसका फाइन क्रश करके ले रहे हैं तो ये था अभी फॉल्स और यहां का फेमस कॉफी गाइस कॉफी हमने घर आके ट्राइ किया है इस रिली नाइस आप कोई भी ब्रांड का ना ले लोकल शॉप से ही ऐसे कॉफी पर्चिस करें बहुत सही है अभी हम पहुच गए है राजा सीट गाइडन में तो चलिए देखते हैं गाइडन कैसे है अंदर से हमने सुनाए कि यहाँ पर बहुत सुन्दर व्यूपॉइंट है तो यहाँ पर टेन रुपीज पर परसंट टिकेट है अंदर जाने चलिए राजा सीट गाइडन में आके भी हमें पार्किंग का 40 रुपीज पे करना पड़ेगा और लोकेशन का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में शेयर करेंगे उससे आप अबे फॉल्स से यहाँ तक आराम से पहुच पाओगे गाइडन के टाइमिंग्स है मौनिंग 5.30 टू 8 पिम इसके बीच आप यहाँ पे कभी भी विजिट कर सकते हो राजा सेट गाइडन ये मेडिकरी का एक पॉपिलर टूरिस प्लेस है इसका नाम राजा सेट क्यों दिया गया है तो हिस्ट्री सेज कि यहाँ के जो राजा थे वो ये गाइडन में आके अपना टाइम स्पेंड करते थे यहाँ का संसेट और संराइज एंजॉई करते थे तो उसी को लेके इस गाइडन का नाम राजा सीथ है साथ ही यहाँ पे इवनिंग और मॉर्निंग टाइम में बहुत अच्छा नजारा होता है क्योंकि बहुत ही टॉप से आप एक ब्यूटिफुल व्यू देख सकते हो अगर आप यहाँ पे विजिट करने का प्लान कर रहे हो तो ट्राइ करें कि आप एक तो संसेट के टाइम आए या फिर संराइस के टाइम आए क्योंकि उस टाइम बहुत ब्यूटिफुल व्यू होता है संसेट और संराइस के टाइम पे थोड़ी भीड जादा होती है उस वज़े से हम उस टाइम पे नहीं आ पाए तो ये वो पॉइंट है जहाँ पे आप Sunset और Sunrise देख सकते हो तो अगर आप विजिट करते हो तो यहाँ पे जाए और Sunset Sunrise के टाइम जाए और हमें भी कमेंट करके बताए कि कैसा था इसके अलावा वहाँ पे आजू बाजू में ओमकारेश्वर मंदीर है इन सारी चीजों को भी आप विजिट कर सकते हो यहाँ के मंदीर बहुत ही कलरफूल है जो कि हमें तो बहुत अट्राक किये तो हमें Bangalore से लेके कुर्थ के रास्ते में भी बहुत सारे मंदीर दिखे थे तो आप उन में से कोई मंदीर को ज़रूर विजिट कर सकते हो कुछ वूडन की चीजे दिख रही है बहुत ही ब्यूटिफुल है हम यहां से कुछ कैरी भी करने वाले है तो चलिए देखते हैं कि यहां पर क्या-क्या अवैलेबल है हमने यहां से कॉफी, स्क्रब और यह लिया है कॉफी वूड का यहां से अभी हम निकल गए है दुबारे एलीपिंट कैम अभी हम जाने वाले है तो हमारी लिए भी एक्साइटिंग है कि हाथी हमें देखने मिलने वाले है तो चलिए देखते हैं वीडियो में आगे कि हमें कैसा लगता है दुबारे एलीपिंट कैम और आपको भी हम दिखाते है रास्ते में हमें यह कॉफी फार्म मिला है काफी घना है तो हमने सोचा क्यों नहीं यहां पर कोई पेड़ पे कॉफी बीन्स कैसे होते है वो दिखते है तो बट यहां पर अभी हम देख रहा है कि कोई भी पेड़ पे कॉफी बीन्स नहीं दिख रहा है आगे भी हम कोशिश करेंगी कि कोई फार्म में कॉफी बीन्स पेड़ पे लगे हो तो हमें भी देखने मिलेगा क कि वो पेड़ पे लगे हुए कैसे दिखते हैं कॉफी के साथ साथ यहां पे स्पाइसिस के भी बड़े बड़े फार्म से और बहुत ही बड़े बड़े पेड़ भी है तो चलिए हम देखते हैं यहां पे भी जाके एक हमने स्पाइसिस का फार्म देखा रास्ते में तो वहां तो यहां पर वो मिट्टी पकड़ के रखने के लिए बड़े पेड़ इस्तमाल होते हैं उसकी हेल्प होती है इसलिए यहां पर कॉफी फार्म्स में भी बीच बीच में बड़े पेड़ लगाए हुए हैं तो यहां पर इस तरीके से रास्ते में आमें बहुत सारे स्पाइसे के फार्म्स देखने मिलते हैं तो यहीं यहां की खास बात है कि रास्ते में जरनी भी आपको बहुत एंजॉइंग लगेंगी बहुत ब्यूटिफुल लगेंगी क्योंकि चारों तरफ ग्रीनरी और आप कहीं पर भी रुक के कोई भी फार्म में थोड़ा देर टाइम और दिखने में भी बहुत ब्यूटिफुल है क्योंकि लंबे-लंबे पेड़ है जो हमें महाराश्रा में नहीं देखने मिलते हैं तो हर जगाकी अपनी-पनी एक ब्यूटि है हम जो टाटा कॉफी पीते है उसका एक फार्म हमने रास्ते में देखा यह जो वीडियो में सारी चीज़े देखी कि कैसे कैसे फार्म से अभी हम अल्मोस्ट दुबारे लिफिंट कैम के पास पोहुच गये हैं और हमारे लिए भी बहुत तो यहां से है एंट्री एलिफिंट कैम की बहुत सुंदर दिखता है बहुत सारे नारियल के पेड है लाइन से और यहां पे हम अभी पोहुच गए है लंबा लाइन लगा हुआ है टिकेट के लिए तो यहां से हमें कावेरी नदी में राफ्ट करते हुए जाना है आगे और उसके बाद आएगा एलिफिंट कैम तो यहां पे यह लाइन में अभी हम लगेंगे टिकेट निकालेंगे राफ्टिंग का टिकेट है 50 रुपीज पर परसन और यहां पे हमने टिकेट निकाल लिया है एक राफ्ट में आठ से नौ लोग बैठेंगे और हम यह कावेरी पार्किंग के लिए सब इचिजों के लिए थोड़ी कैश तो डखनी ही पड़ेगी स्टील वाटर है यहां पे तो हमें बोटिन जैसा ही फील आएगा बस बहुत जादा नहीं है एक पास दस मिनिट में हम वहां पे पहुच जाएंगे बस यह कॉर्णर से वह कॉर्णर तक जाना है तो यह अभी हम आल्मोस्ट पहुच गया है कैम्प के पास वहां पे जहां पे आपको बहुत सारी बोट्स दिख रही है वहां पहुचने के बाद हमें एंट्री फी पे करना है 50 रुपीज ध्यान रखें कि यहां पे हर जगह पे पार्किंग और एंट्री फी तो आ आपको ध्यान रखना होगा कि आप इसी बीच यहां पे आके विजिट करें यह एलिफेंट कैम्प बहुत ही पॉपिलर टूरिस्ट प्लेस है कूर्ग का कूर्ग में आने वाला हर कोई विजिटर यहां पे एक बार आके जाता है क्योंकि यहां के जो एलिफेंट्स है वह ए देखाऊं की वीडियो में आगे कि छोटे एलिफेंट्स कहां पे है और यह जो आप बड़े बड़े एलिफेंट्स देख रहे हो उसके लंबे-लंबे दात हमने यहां पे पूछा तो हमें पता चला कि इनका एज 40-45 के बीच में है बहुत ही हूज है यहां पे यह एलिफें किया चाता है यहां पे आपको बहुत सारी आक्टिविटीज भी करने मिलेंगी एलिफेंट्स के साथ जैसे कि एलिफेंट बात होता है जो कि मौनिंग टाइम में होता है तो हम लोग इवनिंग में आये हैं इसलिए हमें वो देखने नहीं मिला नेक्स्ट वीडियो में हमें एलिफेंट बात देखने मिलेगी जो कि हमने जंगल के एरिया में देखी है इसके अलावा यहां पे एलिफेंट्स को फीड भी कर सकते हैं हम तो यहां पे हमें यह इस तरीके से फीड करना है एलिफेंट को आप देखिए बहुत ही क्विक वो लेके जाता है तो इस तरीके स से multiple activities वहाँ पर होती रहती है elephants के साथ आप जाके वहाँ पर आराम से दो तिन घंटे आपके spend कर सकते हूं और सबसे important है अभी वापस जाते वक्त हम जो रिवर से जाने वाले हैं वह एक अलग experience है जो हमें यहाँ पर लेने मिलने वाला है तो यह सारे बाकी की भी हाती हाँ पर हमें देखने मिले यह जो है सबसे छोटा हाती है इसकी age 6 साल है तो यह था आज के वीडियो का last point और 5 बत चुके है इसके बाद हम directly जाने वाले हैं resort में नेक्स्ट वीडियो देखना बिलकुल ना भुले क्योंकि उसमें हम दिखाने वाले हैं निसरगधाम जो कूर्ग का एक tourist place है और काफी famous है साथ ही हम दिखाएंगे कुर्ग से लेके उटी तक का रास्ता और interesting बात ऐसी है कि रास्ते में हमें एक जंगल से होते हुए जाना है तो हम expect करें कि हमें वहाँ पे कुछ animals भी देखने मिलेंगे तो चलिए देखते हैं next वीडियो कैसे रहेगा तो आप भी वीडियो देखना ना भूले तो अभी हम निकले हैं वापस जाने के लिए यहाँ पे rafts ready है बट हमने चूस किया है कि हम नदी से होती हुए जाएंगे ना कि rafts से थोड़ा adventure करेंगे तो यहाँ पे इस तरह कैसे हम निकले है ऐसे पत्तर दून-दून के हमें आगे तक पहुचना है आगे पानी थोड़ा जादा होगा तो पत्तर मिलेंगे नहीं पर देखते हैं कैसे रहेगा मजा रहे है तो गाइस वीडियो पूरा देखिए आपको देखेगा हमारा written का journey कै कैसे रहा और मिलते हैं next वीडियो में I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा और आपने सारे points हमारे साथ enjoy किये होगे अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को like करे हमारे चनल को subscribe करे और bell icon को press करे ताकि every Friday आने वाले वीडियो की notifications आपके पास सबसे पहले मिलें और आपको help होगी आपकी tips प्लान करने में यहाँ पर जो greenery दीख रही है उसे देख के ही बहुत अच्छा लगता है और ऐसे ही पानी में से हम आगे जाने वाले हैं करेंगे जाद आपके लगते ही पाने वाले हैं झाल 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 हैंज को जसी अझा थे ढ़गू हुगु सक र स हा comments जन सकता हुआ को अपनगा के लगजू हुआ ... क्युम में झाना दया हुआ, हुआ के लाए सकता है प보 ia्प दुद्दिоп औाराई। झाल झाल